बाद में खाना वाना खा लेता हूँ।
हाँ।
बस हफ्ते में एक ही बार निकलते समझो मैडम बस।
अच्छा।
जुम्मे के दिन बस उधर ही नाश्ता
और हमारे भाई पीछे बैठे हुए आप किधर से, आपका नाम बताइए पहले।
हमारा नाम
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गाइस कैसे आप लोग सब? उम्मीद करता हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। आज के इस न्यू व्लॉग में फिर से आपका स्वागत है। मैं आपको पिछली video में बताया था कि मेरे जब घर खातों में जो ड्राइवर लोग काम करते हैं, वो जब मुझे मुलाकात होगी तो इंशाल्लाह मैं किसी एक ड्राइवर से या हमारे जो भी भाई मिलेंगे तो उनसे उनके हालचाल पूछेंगे, हम बातचीत करेंगे कि कैसे हालचाल रहते घरों में जो काम करते ड्राइवर, उन लोग के हालात कैसे रहते। तो इस सिलसिले में हम बात करेंगे। तो इस video में लास्ट तक बने रहे और अगर आप हमारे चैनल पे नए आए तो हमारे चैनल को subscribe करें ताकि आपके लिए हम हमेशा ऐसी नई नई वीडियो लाते रहे और यहाँ की जो मालूमात है गल्फ़ में जो हाउस ड्राइवर में जो काम करने वाले भाई हैं हमारे, उसके बारे में आपको मालूमात मिलते रहे। तो अभी इस video को हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो इस video को लास्ट तक देखें। अभी हम हमारे भाइयों का interview ले रहे हैं और देख रहे हैं, पूछ रहे हैं उनको क्या हाल चाल है और कितने कब आए यहाँ पर कुवैत के अंदर और कितना टाइम हुआ उनको और कि, क्या सैलरी मिल रही है। तो इस video में लास्ट तक बने रहे। तो सबसे पहले हम हमारे जो बाजू में भाई बैठे हैं उनसे बा, बातचीत करेंगे हम। अभी आप थोड़ा अंधेरा इसलिए आ रहा है क्योंकि रात का टाइम है और अक्सर जो ड्राइवर लोग हैं हम लोगों को रात में ही मिलते हैं, इस वजह से प्रॉब्लम ये होता है कि रात में ही हमको बात करना होता है। बाकी ऐसे दिन में कोई बहुत कम ड्राइवर मिलते, रात में मिलते, इस वजह से अभी रात में video बना रहे। तो हम सबसे पहले हमारे हमारे हैदराबाद के एक भाई बैठे हुए हमारे बाजू में, अजहर भाई। तो अजहर भाई से हम बात करेंगे और अजहर भाई को पूछेंगे कि अजहर भाई आप कब आए यहाँ पर।
चैनल यूट्यूब चैनल।
तो सबसे पहले अजहर भाई, आप हैदराबाद से कहाँ से हैं?
जी मैं हैदराबाद इधर ओल्ड सिटी से हूँ।
ओल्ड सिटी से। अच्छा, यानी प्रॉपर हैदराबाद के ही आप।
हाँ हैदराबाद का हूँ।
अच्छा, तो यहाँ पे कुवैत में कब आए आप?
मैं 2017 में आया था, फिर डेढ़ साल कुछ काम करके गया मैं फिर यहाँ पे।
अच्छा, तो यानी घर में ही थे पहले भी आप?
हाँ घर में था।
अच्छा, घर में थे। फिर घर से दूसरे तरफ, यानी दूसरे, फिर घर से इंडिया चले गए थे कि फिर दूसरे तनाजुल लिए?
नहीं तनाजुल लिया था।
हाँ।
तो मसला ये आ गया उधर डेली आठ गाड़ी सुबह में उठ के धोना पड़ रहा था,
हाँ हाँ।
इसीलिए वही मुश्किल हो रही थी मेरे को।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो फिर वहाँ पे सैलरी वगैरह अच्छी थी, यानी बोले तो काम काज अच्छा चल रहा था अपना?
हाँ हाँ सैलरी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी थी।
अच्छा, और अभी अभी जिस घर में है तो अभी उधर से तनाजुल लेके दूसरी तरफ, इधर जो अभी जो, अच्छा इंडिया चले गए।
नहीं उसके बाद में मैं इंडिया चले गया। इंडिया जाने के बाद में फिर अभी अभी आया, अभी छः महीने हुए अभी आ गया।
अच्छा अच्छा। फिर अभी यहाँ पर जो अभी जिस मंतके में आए हैं सबा अल अहमद में, तो यहाँ का घर कैसा है, काम वगैरह अच्छा है आपका?
हम्म।
घर देखो भाई, कफिल तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है, क्योंकि नमाजी परहेजगार है, बात सीधी करता है।
हाँ। हाँ।
बस मुश्किल ये है कि खाना नहीं देते भाई,
हाँ। अच्छा, यानी खाने का तकलीफ है।
खाने की बहुत मुश्किल है, रूम भी बहुत छोटा है,
हाँ। तो ये यहाँ पर देखो गाइस, ये कैसा रहता है मालूम है, यहाँ पर जो हमारे जितने भी भाई हम लोग ड्राइवर लोग जितने भी है यहाँ पे जो काम कर रहे हैं, हम लोग आपस में सब लोग मिलते रहते हैं।
ऐसा है।
हमारे को इंडिया के भाई मिलते हैं, उसके बाद में इंडिया में कई स्टेट के लोग मिलते हैं हमको, जैसे अभी ये हैदराबाद के, तेलंगाना के, उसके बाद में हमारे पीछे भाई बैठे वो यूपी के हैं, और भी बहुत स्टेट के लोग मिलते रहते हैं हमको आपस में, चेन्नई के हैं, इधर उधर के, सब इधर के मिलते रहते हैं। तो वो कैसा हर कोई अपनी अपनी दास्तान सुनाते रहता है कि भाई ये काम है हमारे को और ये तकलीफ़ है। कोई किसी का तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा भी रहता है। देखो हर तकलीफ़ में हर राहत भी है। तकलीफ़ जो होती आदमी को और बाद में जाके आज तकलीफ़ में है आदमी, शुरू के चार साल पाँच साल तकलीफ़ में काम करता है, फिर अल्लाह ने चाहा तो उसको अच्छी भी ये भी मिलती, यानी उसके लिए राहत भी रहती। ऐसा नहीं कि तकलीफ़ में ही रहता है आदमी। कभी ऐसा होता है कि आदमी शुरू में तकलीफ़ में नहीं रहता, राहत में रहता है, बाद में तकलीफ रहता है, वो अल्लाह की तरफ से आजमाइश भी रहती।
सब अपने नसीब नसीब की बात है भाई, सब नसीब की बात है।
हाँ, वो नसीब की बात है कि जो जो तकलीफ़ में रहता है तो उसके हिसाब से सब लोग अपना अपना ये करते। तो यहाँ पे एक बात पूछना था तुम्हारे को कि ड्यूटी का टाइम क्या है तुम्हारा?
मेरा ड्यूटी का टाइम है सुबह में छः बजे उठ जाना, उठ के तीन गाड़ी है मेरी, तीन गाड़ी धो लेना, मतलब रोज़ रोज़ नहीं धोना है, हफ्ते में दो बार धो लेता हूँ मैं गाड़ी।
हाँ। अच्छा। हाँ। अच्छा, टोटल गाड़ी कितने हैं?
तीन गाड़ी, तीन गाड़ी है,
तीन गाड़ी है टोटल। अच्छा।
हफ्ते में दो बार धोता हूँ। उसके बाद में मदरसा रहता है, फिर मदरसा छोड़ के आने के बाद में रूम पे सो जाता हूँ, फिर एक दो तीन घंटे, फिर उसके बाद में फिर मदरसे से लाने का रहता।
हाँ। अच्छा। हाँ बोलो।
तीन मदरसे ला लेता हूँ, फिर ला के फिर रूम पे छोड़ने के बाद मैं खाना वाना खा लेता हूँ।
हाँ। हाँ।
बस हफ्ते में एक ही बार निकलती है समझो मैडम, बस जुम्मे के दिन बस उधर ही नाश्ता।
अच्छा। और हमारे भाई पीछे बैठे हुए, आप किधर से, आपका नाम बताइए पहले।
हमारा नाम सदरुद्दीन है, यूपी का रहने वाला हूँ।
सदरुद्दीन। थोड़ा ज़ोर से बोलिए ताकि आवाज़ कैमरे तक अच्छी जाए।
यूपी का रहने वाला हूँ, महाराजगंज जिला, इधर गर्भ अब्दुल्ला में रहता हूँ।
अच्छा। हाँ।
मेरा कोई उतना ड्यूटी नहीं है, बहुत आराम है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, खाना पीना सब मस्त है, कोई मुश्किल नहीं है।
हाँ।
बस वो हमारी मैडम जो है वही वो दवाम में जाती है दस पंद्रह मिनट के लिए, फिंगर उंगर लगा के आ जाती है, फिर खा नाश्ता पानी करके सो जाते हैं।
अच्छा। तो आपकी जो मैडम का जो काम है वो यहाँ पे ही है, यानी गर्भ अब्दुल्ला में ही है कि बाहर किधर जाती है दूसरे कोई मंतके में?
नहीं, अब्दुल्ला मुबारक में जाती है।
अच्छा, अब्दुल्ला मुबारक ने बाजू के ये यहाँ पे तो देखो कई लोगों को बहुत कंफ्यूजन होती है, जो कुवैत में जो हमारे जो नए भाई आए हुए ना उनको भी मालूम नहीं है कि अब्दुल्ला मुबारक जो है वो दो है, एक है अब्दुल्ला मुबारक और एक है गर्भ अब्दुल्ला मुबारक।
हाँ हाँ, बाजू वाले दो है। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म, हाँ।
जो ये अब्दुल्ला मुबारक वाला जो मंतका है ना वो पुराना मंतका है, और जो गर्भ अब्दुल्ला वाला मुबारक है, ये जो है गर्भ अब्दुल्ला मुबारक, ये नया मंतका है।
जी जी। जी जी जी।
और ये अब्दुल्ला मुबारक से बहुत बड़ा मंतका है, ये गर्भ अब्दुल्ला मुबारक।
देखो भाई,
हाँ
और ऐसे ऐसे भी लोग हैं भाई, देखो सौ के डी अस्सी के डी में भी कर रहे हैं काम, समझे?
नहीं वो तो बात सही है, सही बात है कि हम लोग खुद देखे भी है।
आठ आठ दस दस गाड़ी धोते, क्योंकि किसकी मजबूरी क्या है बोल नहीं सकते, समझे?
नहीं देखो हर
सारा काम करना पड़ता
लोग एक लोगों की किस्मत बोल रहा हूँ मैं, सब किस्मत पे दारो मदार रहता।
कैसा, हाँ
कोई लोग है ना, मतलब है ना, कोई वीज़ा फ्री में ले लेके आ जाते, किसी को वीज़ा फ्री मिल जाता, कोई डेढ़ लाख दो लाख रुपए लगा के आते।
सही बात है, सही बात है,
अभी मैं एक लाख रुपए के ऊपर खर्चा करा, एक लाख रुपए के ऊपर खर्चा करके मैं आया इधर।
सही बात है।
फर्स्ट टाइम मैं जब आया था, अच्छा ये भी है, मैं जब आया था फर्स्ट टाइम मेरे अब्बा का इंतकाल हो गया था,
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
हैदराबाद में इंतकाल हो गया था मेरे अब्बा का। मैं जा नहीं सका, इधर ही था मैं, मौता मौता में नहीं था मैं उधर हैदराबाद में, तो मैं इधर ही था। तो भाई ये आउट ऑफ जो है ना, ये आउट ऑफ की ज़िंदगी ऐसी है।
सही बात है। तो ये जो असल में ये जो हमारा वीडियो बनाने का जो मकसद है, किसी को नीचे दिखाना और किसी को ऐसा ये नहीं कि किसी का ऐप कोशिश की इसके नहीं हम वीडियो बना रहे। ये जो वीडियो बनाने का जो असल मकसद है वो ये है कि हम इसके ज़रिए से लोगों को बताएं कि कई हमारे जो भाई है जो आना चाहते हैं, उनको जो इंडिया में हमारा भाई है जो आना चाहते हैं कि भाई कैसा काम रहता है, उनको कुछ आइडिया नहीं रहते, नहीं जो रहते, जो पुराने हैं जो उनको एक्सपीरियंस है उनको कोई टेंशन नहीं। जब नया, जैसे मैं खुद मैं नया आया था, मुझे कुछ भी आइडिया नहीं था कि कैसा काम रहेगा, कैसा क्या रहेगा, मैं कभी सर्च भी नहीं किया था इसके बारे में। लेकिन किसी मेरे रिलेटिव वाले ने लेकर आया था मुझे, लेकिन उसने बोला था कि घर अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, तो उससे मैं भरोसा करते हुए आ गया था।
हाँ
अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अच्छा भी निकला।
शादाब भाई फर्स्ट टाइम आए, फर्स्ट टाइम आए इधर।
हाँ मैं मेरे को मेरे को दो साल होगा अभी।
हम्म।
तो ये बात है कि मैं जब मैं आया था तो मेरा घर मेरा घर भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा ही है, ऐसे कोई तकलीफ़ नहीं है, खाली थोड़ा सा खाने का तकलीफ़ है कि खाना ये लोग का जो रहता है वो जमता नहीं, बाकी सबका हर किसी का घर में ऐसा है कि कोई कोई का फिर अभी मैं लास्ट टाइम भी बताया था आपको पिछली वीडियो में कि अस्सी के डी से जब सैलरी स्टार्ट हो जाती है। अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो ये हमारे भाई लोग हैं, उनसे भी पूछ सकते हैं, ये लोग भी बताएंगे कि अस्सी, हाँ हाँ
मेरे घर के सामने, मेरे घर के सामने एक बंदा है, उसका बेचारा, उसका कफील है ना, कफील तो छोड़ो, तो वो कफील का वो जो लड़का आवाज़ दिया तो वो बेचारा ऐसा हैबत से भागता जैसा कि उसको खुदा बुला रहा, ऐसा भागता भाई।
सही है,
तो मैं बोलता हूँ उसको, भाई तू इतना कहीं को डरता भाई, बारह गाड़ी है उसके पास, बारह गाड़ी धोता हो, पानी इतना, जबकि पानी यहाँ पे फेंकने का नहीं है इधर, पानी इधर वेस्ट करने का नहीं है, अरब ममालिक में किधर भी रहने दो, पानी वेस्ट करने का नहीं है, सीधा मुखालिफा आता, चालान आता।
हाँ सही बात है, ये, ये चालान आता है सीधा।
वो बेचारा इतना पानी मारता गाड़ी को, इतना धोता, मैं क्या बताऊँ। और सैलरी उसकी सौ के डी है भाई, जो इंडिया के छब्बीस हज़ार रुपये होते।
हाँ सही बात है,
और मैं मैं ये बोलता हूँ भाई, वैसे तो मजबूरी देखो भाई किसकी क्या है, कुछ भी नहीं बोल सकते। मैं ये बोलता हूँ भाई, कि अगर तुम आ रहे हैं, अगर लाख डेढ़ लाख रुपए अगर लगा के आ रहे हैं यहाँ पे, जब तुम उधर अगर उतना कमा ले रहे हैं तो इधर के बारे में मत सोचो, क्योंकि फैमिली है ना, फैमिली असल में इम्पोर्टेंट अपने को, फैमिली है अपनी। अब मैं क्या बोला था, मैं मेरे अब्बा को खो दिया इधर रह के, तो फैमिली अपने को इम्पोर्टेंट है।
सही बात है, सही बात।
जब अब अगर अपन उधर कमा रहे हैं तो चार पैसे बचाने की कोशिश करो।
गाइस एक मिनट गाइस, गाइस आपसे एक अपील कर रहा हूँ कि थोड़ी सी वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएंगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक वॉच करें, क्योंकि हम जो आपके सामने जो बात रखना चाह रहे हैं वो यहाँ की जो लाइफ है उसके बारे में आपको मैं बताना चाह रहा हूँ। इस वजह से हमारे भाई जो अजहर भाई मिले हैं उनसे बात कर रहा हूँ मैं और आपको बता रहा हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें ज़रूर, ताकि आपको जो भाई मेरे आने वाले हैं या कि कोई आपके रिश्तेदारों में कोई आना चाहता है तो उनको भी एक्सपीरियंस एक मालूमात मिले कि कैसे कैसे काम रहता है और क्या तकलीफ़ रहती या कोई क्या अच्छा ही रहती। तो वो इस वीडियो में हम बता रहे हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखें। तो हाँ बोलिए।
अभी कैसा है, मैं मैं जब उधर इंडिया में था, मेरा वीज़ा निकाले इधर से, निकालने के बाद में मैं मैं सोच में पड़ा हुआ था। मैं तो एक बार आगे चले गया था कुवैत को, फिर मैं सोच में था, मैं बोला भाई अरे अभी कौन से मंतके में किधर लगेगा काम नहीं मालूम बोल के।
हाँ
अभी मैं इधर आ गया, सवाल अहमद में हूँ मैं। सवाल अहमद, आप जब आएंगे तो आपको कैसा घर मिलने वाला है, अच्छा भी घर मिल सकता हो सकता।
हाँ वो तो है, नसीब नसीब की बात है भाई। बोलते ना इधर अगर कई लोग ऐसे भी है जो घर में जब इंडिया में जब रहते या उसके जब मुल्क में रहते जो भी है, बांग्लादेश है जो भी है, तो वो जब रहते वहाँ पे तो लोग भड़का डराते भी कि नहीं उधर जाएगा तो क्या होगा तेरे साथ में, ऐसा भी होता है, लोग डराते भी। लेकिन जो हम लोग यहाँ पे रियल में अपने आंखों से जो देख रहे कि देखो एक चीज़ अच्छी भी रहती है, एक चीज़ ख़राब भी रहती। हर चीज़ को अपन ख़राब नहीं बोल के चलेगा कि एक चीज़ अच्छी भी रहती है, एक चीज़ ख़राब भी रहती। तकलीफ़ तो हर किसी को रहती है, ऐसा नहीं कि कहीं किसी को खाने की तकलीफ़ है, किसी को काम की तकलीफ़ है, किसी को हाँ
और कुवैत में एक रूल्स है भाई, कुवैत में एक रूल्स है, <clears throat> नए बंदे को इधर नहीं बुलाते जल्दी,
नहीं बुलाते, सही बात है।
नए बंदे को नहीं बुलाते इधर, पुराना ही बंदा होना बोलते, जो अरबी जानने वाला चाहिए और लाइसेंस चाहिए उसके पास लाजिम, क्योंकि यहाँ पे उतना टाइम नहीं है कि आपको गाड़ी सिखाएंगे करेंगे। नए ड्राइवर कम में तो आता, अब वो कैसा है मालूम है, जो घर पे मतलब है ना, जो घर पे मतलब सैलरी नहीं निकलती, अस्सी के डी सौ के डी पे वैसे घर पे काम कर रहे हैं लोग।
हम्म
अब जो अब जो थोड़े बहुत लोग हैं वो अच्छी सैलरी मांगते, जो पुराने हैं ना, जिसको अरबी आती, जैसा कि मैं हूँ, तो कैसा है ये सैलरी मतलब है ना, हम लोग क्या बोलते हैं मालूम है भाई, नहीं सैलरी ज़्यादा रहेंगी तो हम जाएंगे, नहीं तो नहीं जाएंगे भाई, ऐसा है।
सही बात है,
क्योंकि अरबी आती, आठ साल हो गया बाहर, तो इतना टाइम निकालने का फ़ायदा क्या हो, अपने लोगों को खो दे के फिर इधर कम तनख्वाह में आके काम करो।
नहीं सही बात है।
तो गाइज़ ये, ये आज की वीडियो में हम इतना ही इसी पर स्टॉप करते हैं और इसी पर ख़त्म करते हैं इस वीडियो को, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी होने जा रही है और बात करने गए तो बहुत लंबी, एक घंटा भी बस नहीं होगा उसके लिए। लेकिन ऐसे ही हम आपके लिए ऐसी वीडियो जो हमारे भाई मिलते रहे ड्राइवर लोग, तो उनको पूछ पूछ कर उनका एक्सपीरियंस पूछते रहे हम लोग इंशाल्लाह। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मिलते हैं आपको।